नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें और इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या तोमर। इस अंक में सबसे पहले बात करते हैं स्वच्छ ऊर्जा पहल की। भारत और अमेरिका ने स्वच्छ ऊर्जा पहल की घोषणा की है। वर्चुअल रूप से आयोजित लीडर्स समिट ऑन क्लाइमेट के दौरान भारत अमेरिका स्वच्छ ऊर्जा एजेंडा 2030 भागीदारी आरंभ की गई है। ये शिखर सम्मेलन जलवायु मुद्दों पर केंद्रित वैश्विक बैठकों की श्रृंखला का एक हिस्सा है, जो संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन से पहले आयोजित की जा रही है। इसके अलावा अमेरिका ने नए लक्ष्य प्रस्तुत किए हैं, जिनका प्रयोजन अमेरिका के ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को वर्ष 2005 के स्तर से नीचे 50 से बावन प्रतिशत तक कम करना है। भारत और अमेरिका की भागीदारी में दो मुख्य बिंदु होंगे, जैसे स्ट्रेटेजिक क्लीन एनर्जी पार्टनरशिप और climate action and finance mobilisation dialogue, जो मौजूदा प्रक्रियाओं की एक श्रृंखला को शामिल करेगा। इस संयुक्त पहल का उद्देश्य निवेश जुटाना, स्वच्छ प्रौद्योगिकियों को प्रदर्शित करना और भारत में हरित सहयोग को सक्षम बनाना है। आइए अब अन्य भारत अमेरिका स्वच्छ ऊर्जा पहलों को जानते हैं। Partnership to advance clean energy पहल ये वर्ष 2009 में आरंभ की गई थी। इस भागीदारी का उद्देश्य अनुसंधान और परिनियोजन का समर्थन करके समावेशी और कम कार्बन उत्सर्जन युक्त समृद्धि में तेजी लाना है और भारत के उन क्षेत्रों में जहां तक कम सेवाएं पहुंची हैं, वहां स्वच्छ ऊर्जा तक पहुंच के लिए US India clean energy finance पहल संचालित है। शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री के संबोधन के मुख्य बिंदुओं की बात करें तो भारत का प्रति व्यक्ति कार्बन फुटप्रिंट वैश्विक औसत से 60 प्रतिशत कम है। भारत ने वर्ष 2030 तक 450 गीगावाट का महत्वाकांक्षी नवीकरणीय ऊर्जा लक्ष्य निर्धारित किया है। इसके अलावा प्रधानमंत्री ने कहा कि कोविड के बाद सतत जीवन शैली पर बल दिया जाएगा। अगली खबर डिजिटल भारत से। हाल ही में भारत में डिजिटल मुद्रा की कानूनी स्थिति, विनियम और भविष्य की बात की गई है। वर्ष 2018 में भारतीय रिजर्व बैंक ने क्रिप्टो लेन देन का समर्थन करने से बैंकों और अन्य विनियमित संस्थाओं पर प्रतिबंध लगा दिया था। हालांकि आरबीआई के उस आदेश परिपत्र पर उच्चतम न्यायालय ने रोक लगा दी थी। आरबीआई ने अब संकेत दिया है कि वो अपनी डिजिटल मुद्रा यानी सेंट्रल बैंक डिजिटल मुद्रा लॉन्च करेगा। सरकार ने भी इसके लिए आरबीआई का समर्थन किया है। प्रस्तावित क्रिप्टोकरेंसी और आधिकारिक डिजिटल मुद्रा विनियमन विधेयक 2021 सभी गैर सरकारी क्रिप्टोकरेंसी को प्रतिबंधित करेगा और आधिकारिक डिजिटल मुद्रा प्रारंभ करने के लिए एक विनियामक ढांचा स्थापित करेगा। डिजिटल मुद्रा किसी भी प्रकार का धन या भुगतान है जो केवल इलेक्ट्रॉनिक रूप से अस्तित्व में होता है। डिजिटल मुद्रा में बिल, चेक या सिक्कों जैसे मूर्त रूपों का अभाव होता है।
एक क्रिप्टो करेंसी एक डिजिटल या आभासी मुद्रा होती है जो क्रिप्टोग्राफी द्वारा सुरक्षित होती है। ये जालसाजी या डबल स्पेंड को लगभग असंभव बना देती है। ये ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी पर आधारित विकेंद्रीकृत नेटवर्क के माध्यम से अस्तित्व में होती है। हालाँकि डिजिटल मुद्राएँ विनियमित नहीं हैं, लेकिन फिर भी भारत में इन्हें अभी तक अवैध घोषित नहीं किया गया है। लेकिन चिंता की बात यह है कि डिजिटल मुद्रा का उपयोग अवैध गतिविधियों के लिए किया जा सकता है, जिससे वित्तीय स्थिरता के समक्ष खतरा उत्पन्न हो सकता है। दरअसल ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी एक विकेंद्रीकृत एवं वितरित खाता बही प्रौद्योगिकी है, जो एक डिजिटल परिसंपत्ति के उद्गम को दर्ज करती है। ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी पारदर्शिता, अपरिवर्तनीयता और दक्षता पहलुओं में सुधार करती है, जो इसे विशिष्ट बनाती हैं। आइए अब बात करते हैं बैंकिंग क्षेत्र की। गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों को Gujarat international finance tech city यानी गिफ्ट सिटी में परिचालन करने की अनुमति मिली। स्थानीय और वैश्विक दोनों गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियाँ अब Gujarat international finance tech city यानी गिफ्ट सिटी में परिचालन शुरू कर सकती हैं। उन्हें ऋण, डेरिवेटिव ट्रेड्स, निवेश बैंकिंग आदि जैसे सभी प्रकार की सेवाओं को उपलब्ध कराने की अनुमति दी जाएगी। इससे विश्व भर की शीर्ष वित्तीय सेवा कंपनियाँ आकर्षित होंगी। इसके परिणाम स्वरूप सामान्यतः विदेशों में उपलब्ध सेवाएँ स्थानीय स्तर पर उपलब्ध होंगी। गिफ्ट सिटी विशेष आर्थिक क्षेत्र अधिनियम 2005 के तहत भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र है। आईएफएससी यानी international financial services centre. IFSC एक डीम्ड विदेशी राज्य क्षेत्र के रूप में सभी व्यावहारिक उद्देश्यों के लिए नामित किया गया है। इसमें अन्य अपतटीय अवस्थितियों के समान पारितंत्र होगा, लेकिन वो भौतिक रूप से भारतीय भूमि पर ही होना चाहिए। आईएफएससी में स्थापित किसी भी वित्तीय संस्थान को भारत के बाहर स्थित अनिवासी भारतीय के रूप में माना जाता है। ऐसी विदेशी मुद्रा और इस प्रकार की संस्थाओं के साथ कारोबार करने की अपेक्षा की जाती है। किन्हीं अन्य विनियमों में समाविष्ट कोई भी नियम आईएफएससी में स्थापित किसी इकाई पर लागू नहीं होंगे। ये कुछ प्रावधानों के अधीन होगी। गिफ्ट सिटी में उपलब्ध कराई गई सेवाएँ हैं अपतटीय बैंकिंग, अपतटीय संपत्ति प्रबंधन, व्यक्तियों, निगमों और सरकारों के लिए वित्त संग्रहण की सेवाएँ। गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों और बैंकों के बीच अंतर। एनबीएफसीज मांग जमा स्वीकार नहीं कर सकती। एनबीएफसीज भुगतान और निपटान प्रणाली का हिस्सा नहीं है। एनबीएफसी स्वयं पर आहरित चेक जारी नहीं कर सकती हैं। Deposit insurance and credit guarantee corporation की निक्षेप बीमा सुविधा एनबीएफसीज के जमाकर्ताओं के लिए उपलब्ध नहीं होती है।
अगली खबर जलवायु परिवर्तन से संबंधित है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन द्वारा वैश्विक जलवायु स्थिति रिपोर्ट 2020 जारी की गई। ये रिपोर्ट वैश्विक जलवायु में अपरिवर्तनीय परिवर्तनों के पाँच प्रमुख संकेतक प्रदान करती है। कोविड 19 के विरुद्ध प्रतिक्रिया के कारण वर्ष 2020 में उत्सर्जन में अस्थायी रूप से कमी होने के बावजूद वर्ष 2019 और वर्ष 2020 में प्रमुख ग्रीन हाउस गैसों के सांद्रण में वृद्धि जारी रही है। महासागरों की बात करें तो वर्ष 2020 में महासागरों पर सर्वाधिक उष्णता दर्ज की गई थी। वर्ष 2020 में लगभग 80 प्रतिशत महासागर क्षेत्र में कम से कम एक समुद्री हीट वेव दर्ज की गई थी। इसके अलावा समुद्र के जल स्तर में वृद्धि पर रिपोर्ट में ये कहा गया है कि हाल ही में हिमपरतों के पिघलने की वजह से समुद्र का जल स्तर अंशतः उच्च दर से बढ़ रहा है और आर्कटिक के बारे में ये कहा गया है कि वर्ष 2020 में आर्कटिक समुद्री हिम विस्तार दूसरी बार सबसे निचले स्तर पर आ गया है। अंटार्कटिका हिमपरत में 1990 के दशक के उत्तरार्ध से एक बड़ी राशि की हानि की प्रवृत्ति देखी गई है। ये प्रवृत्ति वर्ष 2005 के आसपास तेज हुई थी। वर्ष 2020 सहित पिछले छह वर्ष सर्वाधिक गर्म छह वर्ष दर्ज किए गए हैं। रूस के वर्खोयांस्क में तापमान 38 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया था, जो आर्कटिक वृत्त के उत्तर में कहीं भी सबसे अधिक तापमान दर्ज किया गया था। आइए अब बात करते हैं डब्ल्यूएमओ के बारे में। ये मौसम विज्ञान, परिचालनात्मक जल विज्ञान और संबंधित भूभौतिकी विज्ञान के लिए संयुक्त राष्ट्र की एक विशेषीकृत एजेंसी है। और अब अगली खबर न्यायपालिका से संबंधित है। उच्चतम न्यायालय ने आपराधिक मुकदमों के समयबद्ध समापन के लिए नियम निर्धारित किए हैं। उच्चतम न्यायालय के नियमों में इस धारणा पर बल दिया गया है कि त्वरित सुनवाई का अधिकार एक मूल अधिकार है। आइए अब जानते हैं इसके महत्वपूर्ण नियम। ट्रायल कोर्ट्स को कार्रवाई आयोजित करने के लिए एक समय अनुसूची निर्धारित करनी चाहिए। गैर जमानती मामलों में जमानत के लिए आवेदन का निपटान पहली सुनवाई की तिथि से तीन से सात दिनों के भीतर करना चाहिए। जाँच के दौरान जाँच अधिकारी को सलाह देने के लिए राज्य सरकार अधिवक्ताओं की नियुक्ति करेगी। उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालयों और अधीनस्थ न्यायालयों में चार करोड़ से अधिक मामले लंबित हैं। इसके अलावा आपराधिक मामलों में न्याय वितरण में देरी से आपराधिक न्याय प्रणाली में लोगों का विश्वास कम होता है तथा सामाजिक कल्याण बाधित होता है। इस विलंब के कई कारण हैं, जैसे ट्रायल कोर्ट्स में न्यायाधीशों की अपर्याप्त संख्या, लोक अभियोजकों यानी पब्लिक प्रोसिक्यूटर्स की समय पर नियुक्ति लंबित मामलों के अनुपात में नहीं है बार बार और दीर्घकाल तक स्थगन। मलिमत समिति ने इस समस्या को देखते हुए कई अनुशंसाएँ सुझाई हैं, जिनमें शामिल है प्रति मिलियन जनसंख्या पर न्यायाधीशों के अनुपात में वृद्धि करना, उच्च न्यायालयों में एक पृथक आपराधिक विभाग की स्थापना करना, टाइम स्टैंप का रिकॉर्ड रखना, न्यायालयों के अवकाश की अवधि को कम करके 21 दिनों तक करना।
आइए अब नजर डालते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों पर। यूरोपीय जलवायु कानून। यूरोपीय संघ के सदस्य देशों ने यूरोपीय जलवायु कानून पर एक समझौता किया है। ये कानून वर्ष 2050 तक जलवायु तटस्थता तक पहुँचने के लिए यूरोपीय संघ की प्रतिबद्धता को प्रतिष्ठापित करेगा। पक्षकार शुद्ध ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को वर्ष 1990 के स्तर की तुलना में वर्ष 2030 तक कम से कम 55 प्रतिशत तक कम करने के लिए एक समझौते पर पहुँच गए हैं। इस कानून के माध्यम से जलवायु लक्ष्य यूरोपीय संघ और उसके सदस्य देशों के लिए एक कानूनी दायित्व बन जाएगा। नासा के परसीवरेंस द्वारा दूसरे ग्रह पर ऑक्सीजन का निर्माण किया गया है। मंगल ग्रह के लिए अपने नवीनतम मिशन में नासा को एक और परग्रही उपलब्धि प्राप्त हुई है। मंगल के वायुमंडल में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड को शुद्ध श्वास लेने योग्य ऑक्सीजन में बदला गया है। इसे परसीवरेंस एक रोवर में Mars oxygen in situ resource utilisation experiment MOXIE नामक एक प्रायोगिक उपकरण द्वारा संपादित किया गया है। मॉक्सी विद्युत अपघटन के माध्यम से कार्य करता है। ये कार्बन डाइऑक्साइड के अणुओं से ऑक्सीजन परमाणुओं को अलग करने के लिए अत्यधिक ऊष्मा का उपयोग करता है। मंगल ग्रह के वायुमंडल का लगभग पिचानवे प्रतिशत हिस्सा कार्बन डाइऑक्साइड से निर्मित है। हार्लेक्विन इचिथ्योसिस। ओडिशा के गंजाम जिले में स्थित एक अस्पताल में हार्लेक्विन इचिथ्योसिस के साथ जन्म लेने वाले बच्चे का प्रथम मामला दर्ज हुआ है। हार्लेक्विन इचिथ्योसिस एक गंभीर आनुवंशिक विकार है जो मुख्य रूप से त्वचा को प्रभावित करता है। ये A B C A twelve gene में उत्परिवर्तन के कारण होता है। जीन में गंभीर उत्परिवर्तन A B C A twelve protein की अनुपस्थिति या आंशिक उत्पादन का कारण बनता है। इससे लिपिड के परिवहन में कमी आती है और परिणामस्वरूप त्वचा का विकास अलग-अलग मात्रा में प्रभावित होता है। African swine fever. Mizoram सरकार ने राज्य के कुछ क्षेत्रों को अफ्रीकन स्वाइन फीवर यानी एएसएफ के एपिसेंटर के रूप में घोषित किया है। एएसएफ एक गंभीर संक्रामक रोग है जो घरेलू और वन्य शूकरों को प्रभावित करता है। ये सीमा पार जंतु रोग जीवित या मृत शूकरों, घरेलू या वन्य शूकरों और शूकर मांस उत्पादों द्वारा प्रसारित हो सकता है। इसके अलावा संक्रमण एएसएफ वायरस के उच्च पर्यावरणीय प्रतिरोध की वजह से दूषित चारे और संक्रमणकारी पदार्थों के माध्यम से भी हो सकता है। एएसएफ के विरुद्ध कोई अनुमोदित टीका नहीं है और ये मनुष्यों को प्रभावित नहीं करता है।
बेयल बीज व्यवहार्यता प्रयोग, बेयल सीड वायबिलिटी एक्सपेरिमेंट। ये परियोजना 142 वर्षों से परिचालनरत है। ये परियोजना ये पता लगाने का प्रयास है कि बीज अंकुरित होने की क्षमता खोए बिना मृदा में कितने समय तक निष्क्रिय रह सकते हैं। इस परियोजना की शुरुआत विलियम बेल नाम के एक वनस्पति शास्त्री ने वर्ष उन्नीस में एक प्रयोगशाला में की थी, जो वर्तमान में मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी के परिसर में स्थित है। Hashtag FOSS for gov innovation challenge. इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा सरकार में free and open source software को अपनाने में तेजी लाने की घोषणा की गई थी। इसमें फोस नवोन्मेषकों, प्रौद्योगिकी उद्यमियों और भारतीय स्टार्टअप से आह्वान किया गया है कि वे स्वास्थ्य, शिक्षा, कृषि, शहरी शासन आदि में गॉवटेक के लिए संभावित अनुप्रयोगों के साथ ओपन सोर्स उत्पाद नवाचारों को प्रस्तुत करें। फोस उपयोगकर्ता और प्रोग्रामर को सॉफ्टवेयर के स्रोत कोड को संपादित, संशोधित या पुनः उपयोग करने की अनुमति देता है। ये डेवलपर्स को इसे संशोधित करके कार्यक्रम की कार्यात्मकता में सुधार करने का अवसर प्रदान करता है। आइए अब बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थलों के बारे में। हाल ही में चाड के राष्ट्रपति इद्रिस डेबी की फैक्ट नामक विद्रोहियों के साथ संघर्ष के बाद चोट लगने की वजह से मृत्यु हो गई। फैक्ट यानी the Front for Change and Concord in Chad. Chad का नाम चाड झील के नाम पर रखा गया है। ये अफ्रीका की दूसरी सबसे बड़ी झील है, लेकिन ये वर्ष 1960 के दशक के बाद 90 प्रतिशत तक संकुचित हो गई है। सहारा रेगिस्तान लगभग देश के एक तिहाई हिस्से को कवर करता है। यहाँ पर सात मिलियन वर्ष पुराना मानव समरूप प्राणी या होमिनिड, जिसे तोमाई कहा जाता है, इसके अवशेष वर्ष 2001 में प्राप्त हुए थे। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ, लेकिन तब तक के लिए विजन आईएएस की पूरी टीम आपसे अपील करती है कि दवाई भी और कड़ाई भी के मंत्र को याद रखें और कोरोना के खिलाफ एक मई से शुरू हो रहे टीकाकरण अभियान में 18 वर्ष से ऊपर आयु के सभी लोग टीका लगवाएं और अपने और अपने परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करें। हाँ, लेकिन इसके साथ ही मास्क पहनें, हाथ और मुंह साफ रखें और दो गज दूरी का पालन करें। और इसके साथ ही विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए अनुमति। नमस्कार।